स्वामी जी एक लड़के का नाम लेके पूछे, वो लड़का गया इंडस्ट्री में? स्वामी जी गया होगा, गया होगा नहीं, गया कि नहीं गया? एमबीए लड़कों के लिए स्वामी जी ने बड़ा अच्छा प्रोग्राम बनाया था। एमबीए कोर्स दो साल का होता है। बिटवीन माने फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर के बीच में जो दो महीने की वेकेशन होती है, उस वेकेशन में स्वामी जी बच्चों को इंडस्ट्रियल प्रोजेक्ट के लिए वृंदावन में बुलाते थे। अभी एक प्रोजेक्ट की बात है, एक मैंने पहली एक दो साल पहले 87 में हुआ था, फिर 88 होता रहा। ये 87 1988 और 89 की बात है। आ, स्वामी जी ने आ, बच्चों को कहा था कि, मुझे भी कहा था कि समर प्रोजेक्ट रोज़ सुबह शाम को, सुबह निकलते हैं बच्चे, मैं भी उनके साथ रहता था। स्वामी जी खुद बच्चों के लिए खाना दिन का बना के बस में दे देते। एक ही बस में सब स्टूडेंट्स एंड इंचार्ज टीचर और जावे पानी की टैंक देते थे पीने के लिए, बाहर का ना पानी और ना खाना। जहाँ भी इंडस्ट्रीज़ में जाना हो लंच टाइम पे इधर आके बस में खा के वापस जाओ। बहुत अच्छी बात है। तो आ, शाम को ये कहना था स्वामी जी का, आज्ञा थी कि छः बजे तक, साढ़े पाँच छः बजे तक वापस आ जाए। जो भी इंडस्ट्रीज़ में बेंगलोर में हम बच्चों को भेजते हैं, वापस वृंदावन ट्राई सेशन के लिए हम आ जाते थे। एक दो दिन ऐसा हुआ कि स्वामी जी मुझे पूछते थे कि हाँ सब बच्चे आए? मैं हाँ स्वामी जी आ, सब जगह होके आया। स्वामी जी मैं सभी इंडस्ट्रीज़ में तो नहीं गया क्योंकि दो बच्चे एक कंपनी में, चार बच्चे दूसरे कंपनी में, ऐसे दस बारह कंपनी हो जाती थी। तो वो दिनों में इतनी सुविधाएं भी नहीं थी। मैं बसेस से जाता था वहाँ पब्लिक ट्रांसपोर्ट, और चार पांच कंपनी में होके उनसे मिलके बच्चों के साथ, और उनका जो गाइड इंडस्ट्रीज़ में कंपनी में था अलग अलग फैक्ट्रीज़ में, उनसे मिलके मैं बच्चों को वापस लेके आ जाते थे ताकि हम ट्राई सेशन भगवान का सुने। मैंने तो बच्चों को ये समझा दिया था कि ये समर प्रोजेक्ट तो एक बहाना है एक्चुअली ये समर प्रोजेक्ट मत कहो उसको, उसको कहिए कि समहाउ प्रोजेक्ट, मैंने इंग्लिश में जैसे भी कैसे भी करना है, <laughs> लेकिन मेन प्रोजेक्ट जो है वो हम स्वामी जी की बातें सुनेंगे।
जी।
मैं क्या बताऊं, आप आ, को अचरज होगा कि स्वामी जी 24 आवर्स जितना भी टाइम हम उधर रहते थे, इंक्लूडिंग इंडस्ट्रीज़ में, एक एक कंपनी में अलग अलग बच्चों के साथ रहते थे। वो उसका प्रूफ मैं बताऊंगा। जब हम वापस आते थे तो स्वामी जी पूछते थे, हाँ तू कौन सा कंपनी में? स्वामी जी I know I know I know, मुझे मालूम है, मुझे मालूम है, ये कंपनी का जो हेड मैनेजिंग डायरेक्टर उसे आज बातचीत हुई ना, हाँ स्वामी, और इस मैनेजर ने तेरे को निपटाया ना, कुछ दिया तो नहीं इन्फॉर्मेशन? हाँ स्वामी जी। अरे ये जो मैनेजर दूसरा दूसरी कंपनी का, ये जो मैनेजर बोले ना, वो अपने डेटा कवर कर रहा है, कर रहा है, वो सही नहीं बताएगा, तेरे को कैसे बताएगा कितना प्रॉफिट मार्जिन रखते हैं। <laughs> सो बहुत आनंद आता था, स्वामी जी सब बताते थे। तो उसके लिए मैंने बच्चों को कहा कि ये हमारा समर प्रोजेक्ट है। वो भी स्वामी बताते थे कि क्या सीखना चाहिए उनसे, क्या नहीं सीखना चाहिए। सो संडे के दिन फ्री रहता था। एक दिन ऐसा हुआ, स्वामी जी मुझे शाम को पूछे कि सुबह सब बच्चे को लेके गए थे। स्वामी जी डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शन में था प्रोजेक्ट्स, तो मैं एक ग्रुप के साथ, दो ग्रुप के साथ मैं गया, तीन चार ग्रुप अलग अलग थी, सब गए बच्चे। हाँ स्वामी जी सब गए, तेरे को मालूम है। जब भगवान पूछ रहे हैं तो मैं थोड़ा, स्वामी जी मैं सबको बोल के तो आया। स्वामी जी एक लड़के का नाम लेके पूछे, वो लड़का गया इंडस्ट्री में? स्वामी जी गया होगा, गया होगा नहीं, गया कि नहीं गया? स्वामी मैं पूछ के आपको कल बता दूंगा। तो लड़के को जाके मैं मिला और कहा कि नहीं सर मैं आज नहीं गया था। क्यों भाई? तबीयत ठीक नहीं थी। तो वापस मैं जब स्वामी जी पूछे, हम्म वो लड़का गया था? ऐसे स्वामी जी वो कहता है कि उसको तकलीफ़ है। अरे तकलीफ़ क्या है, तुम सुबह उसको उठा के भेजो। हम लोग बहुत जल्दी जाते थे मॉर्निंग में, क्योंकि वहाँ वो ज़माने में ट्रांसपोर्ट की बहुत तकलीफ़ होती थी। तो सुबह साढ़े पाँच हम वृंदावन कैंपस से निकल के बस में बैठ के फिर वहाँ अलग अलग डायरेक्शंस में हम लोग जाते थे। तो वो लड़के के पास मैं सुबह उठ उठाने के लिए गया तो कहता है कि सर मुझे पेट में दर्द है, ये है वो है।
मैं बोला भाई अच्छी बात नहीं है, तुम मिस करते हो रोज़। ठीक है, बाकी लड़के गए, मैं वापस आया। शाम को हम लोग सब वापस आए। फिर स्वामी स्वामी जी ने पूछा, हम्म वो लड़का गया? स्वामी जी वो कहता है कि पेट में दर्द है। ए, कुछ दर्द नहीं है उसको पेट में, जाओ उसको डांटो। स्वामी जी कह रहे हैं, डांटो, जोर से बोलो। तो मुझे लगा स्वामी जी तो प्यार है, वो स्वामी जी डांटने के लिए कह रहे हैं। मैं उस दिनों में जब ऐसा कोई झूठ बोले मेरे से, ऐसा गुस्सा गुस्से से बात करता था उस दिनों में कि लड़का डर जाएगा। तो स्वामी जी को तो सब मालूम है। मैं नेक्स्ट डे अगली सुबह जाने के टाइम पे सोचा, स्वामी जी क्या करना कहना चाहते हैं। स्वामी जी ने अंदर में जवाब दिया, तुम उसे प्यार से समझाओ। मैं गया, प्यार से उसको उठाया। वो बच्चा बोले कि स्वामी सर आ, मैं नहीं जा पाता हूँ। क्यों भाई? सर पेट में दर्द है ये। अरे तू उठ यार, मैं चलता हूँ, आज मेरी विजिट पहली पहली आपके इंडस्ट्री में रहेगी, मैं आपके साथ चलता हूँ। सर लेकिन दो तीन दिन नहीं गया, वहाँ का बॉस वो मुझे डांटेगा। अरे मैं चलता हूँ ना, मैं उसको बताऊँगा कि इसकी तबीयत ठीक नहीं थी, बस। तो आ, चले गए हम साथ में। वो इंडस्ट्रीज़ का जो मैनेजिंग डायरेक्टर था वो स्वामी का डिवोटी था। उसके लिए ही मैंने ऐसे ऐसी इंडस्ट्रीज़ सेलेक्ट की थी और स्वामी ने अप्रूव की थी कि हाँ ये इंडस्ट्री में जाओ, इसमें जाओ, इसमें जाओ।
हम्म। जी।
तो उसको जाके मैंने बोला कि सर ये बच्चा है, उसकी तबीयत थोड़ी ठीक नहीं थी, तीन चार दिन नहीं आया है, तो आ, उसको तो बोले कोई तकलीफ़ नहीं है भाई। कहाँ कहाँ से लाना है उसको, कहाँ से आते हो तुम लोग? वाइट फील्ड से सर। बोलते अरे मेरा एक मैनेजर वहाँ से आता है और मैं उसको कह देता हूँ, वो उसको कार में लेते आएगा। अरे वाह, स्वामी के स्टूडेंट के लिए मैनेजर और ट्रेनिंग होके, ट्रेनिंग भी नहीं, समर प्रोजेक्ट का आ, के लिए वो बेचारा माने मांग रहा है, वी आर लर्निंग. तो उसको रोज़ स्वामी जी ने अरेंज कर लिया through that managing director.
Ji.
Car में जाता था, कार में आता था। वाह। तो मैंने उस दिन कार में जाते जाते उसको प्रेम से समझाया, भाई तू, तेरे को तकलीफ क्या है? बोले सर मेरा फादर डॉक्टर है, मेरी मदर बाल विकास कन्वीनर है, और यार तू फिर ऐसे क्यों कर रहा है?
तो जॉब नहीं था उसको, लेकिन उसको मन में लगा कि स्वामी प्रेम से कितना समझाते हैं थ्रू द टीचर।
जी।
मैंने बिल्कुल गुस्सा नहीं किया। एक दिन दो दिन उसको समझाया, वो चालू हो गया। बड़ा इंटेलिजेंट लड़का था, ऐसा अच्छा उसने प्रोजेक्ट किया, एंड में उसको बड़ी प्रश्न, माने क्या बोलते हैं, प्रेजेस, प्रशंसा अपने बॉसेस मैनेजिंग डायरेक्टर से मिली। और एक मीटिंग हुई थी जिसमें मुझे भी बुलाया गया था कि ये बड़ा अच्छा लड़का है। मुझे कह रहा था कि अरे देखो कितना अच्छा, मेरे मन में था कि <laughs> स्वामी जी को तो मालूम है सब। ये बताने का अंतर ये है, ये समर प्रोजेक्ट के थ्रू स्वामी जी सिर्फ बच्चों को ट्रांसफॉर्म नहीं करते थे, मुझे भी मौका देते थे कि गुस्से से कुछ नहीं होता है, प्यार से समझाओ। कैसा अच्छी तरह लड़का सीधा लाइन पे आ गया।